नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand के राज्यपाल ले सकते हैं बड़ा फैसला। Jharkhand के राज्यपाल सह कुलाधिपति रमेश बैस ने विश्वविद्यालयों में नियुक्ति से संबंधित नियमावलियों के गठन में हो रही देरी पर एक बार फिर नाराजगी प्रकट की है। उन्होंने शुक्रवार को राजभवन में नियमावलियों के गठन की समीक्षा की। इस क्रम में उन्होंने कहा है कि नियमावलियों के गठन में देरी होने से विश्वविद्यालय में नियुक्ति नहीं हो पा रही है। राज्यपाल ने बैठक में कहा है कि राज्य में उच्च शिक्षा के क्षेत्र में विकास के लिए कार्यप्रणाली में गति लाने की नितांत आवश्यकता है। उन्होंने कहा है कि कार्य में शिथिलता शिक्षा जगत एवं राज्य के विकास में बाधक है। वर्ष 2010 एवं 2018 के स्टैट्यूट निर्माण की समीक्षा करते हुए नाराजगी प्रकट करते हुए कहा है कि अब तक इसके निर्माण नहीं होने से विश्वविद्यालय के विभिन्न महत्वपूर्ण पदों पर नियुक्ति प्रक्रिया काफी लंबे समय से लंबित है। पलामू में cm Hemant ने विपक्ष पर साधा निशाना। पलामू के मेदिनीनगर स्थित पुलिस लाइन मैदान में आयोजित आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने शिरकत किया। इस मौके पर उन्होंने विपक्ष पर जमकर निशाना साधा। उन्होंने कहा, आपने गुजरात मॉडल देखा, वहां मोरबी में पुल टूटा, सौ से अधिक लोग काल के गाल में समा गए। वहां भाजपा की साठगांठ की वजह से ऐसा हुआ। ऊपर से नीचे तक सब मिले हुए थे और यह हमें नैतिकता सिखा रहे हैं। उन्होंने कहा है कि हमें न सिखाएं नैतिकता का पाठ, पहले अपने गिरेबान में झांके। उन्होंने कहा कि अपना काला मुंह छिपाने के लिए यह सब इधर उधर छापों का खेल खेल रहे हैं। बाबूलाल मरांडी ने कहा, शिबू सोरेन जब जेल गए थे तब किसकी सरकार थी। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को प्रवर्तन निदेशालय ने खनन घोटाले मामले में नोटिस जारी किया तो Jharkhand मुक्ति मोर्चा के कार्यकारी अध्यक्ष ने केंद्र सरकार पर केंद्रीय जांच एजेंसियों के दुरुपयोग का आरोप लगाया। उन्होंने आदिवासी मुख्यमंत्री को परेशान करने का आरोप लगाया। वहीं भारतीय जनता पार्टी पर आरोप लगाया है कि विपक्ष उनकी सरकार को अस्थिर करने की कोशिश कर रहा है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के आरोपों पर Jharkhand के प्रथम मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी ने पलटवार किया है। बता दें, बाबूलाल मरांडी ने प्रदेश के मुखिया हेमंत सोरेन से पूछा है कि जब शिबू सोरेन जेल गए थे तब केंद्र और राज्य में किसकी सरकार थी। श्री मरांडी ने हेमंत सोरेन के आरोपों को तथ्यहीन और निराधार बताते हुए कहा है कि हेमंत सोरेन को खुद इस सवाल का जवाब देना चाहिए। उन्होंने कहा है कि जांच एजेंसियां अपना काम करता है, एजेंसियों पर न तो किसी का दबाव है न ही प्रभाव है। Ranchi के 20 इंस्पेक्टर और सब इंस्पेक्टर का तबादला। Ranchi जिले के 20 इंस्पेक्टर और सब इंस्पेक्टर का तबादला हुआ है। इसमें 8 इंस्पेक्टर और 12 सब इंस्पेक्टर रैंक के पुलिस अधिकारियों का तबादला हुआ है। इसके तहत लालपुर के ट्रैफिक थानेदार जॉन मुर्मू का तबादला कर उन्हें पुलिस केंद्र में भेज दिया गया। वहीं अहमद अली को लालपुर का ट्रैफिक थाना प्रभारी बनाया गया है। एसएसपी ने इन अधिकारियों का तबादला किया है। इन संबंध में अधिसूचना जारी हो गई है। इसे तत्काल प्रभाव से लागू किया गया है।
Ranchi एयरपोर्ट में दो नए एयरो ब्रिज शुरू। Ranchi एयरपोर्ट सलाहकार समिति के अध्यक्ष और सांसद संजय सेठ और हटिया के विधायक नवीन जायसवाल ने दो नए एयरो ब्रिज का लोकार्पण किया। करीब चौदह करोड़ की लागत से दोनों एयरो ब्रिज का निर्माण किया गया। इस दौरान सांसद श्री सेठ ने इस एयरो ब्रिज से आने वाले यात्रियों को फूल देकर स्वागत किया। वहीं एयरपोर्ट निर्देशक के एल अग्रवाल ने बताया है कि पूर्व में इस एयरो ब्रिज पर सिर्फ दो एयरो ब्रिज काम कर रहा था। अब दो नए एयरो ब्रिज के निर्माण से यात्री सुविधा में विस्तार होगा। इस दौरान सांसद ने एयरपोर्ट परिसर का निरीक्षण भी किया और यात्री सुविधाओं के विस्तार को लेकर आवश्यक दिशा निर्देश भी दिए। Jharkhand में हार्ट पेशेंट का फ्री ऑपरेशन के साथ मिलेगा दस हजार रुपया। Jharkhand के हार्ट पेशेंट का फ्री में इलाज और ऑपरेशन होगा। इसको लेकर राज्य सरकार और Prashanti medical services and research foundation द्वारा राजकोट एवं अहमदाबाद में संचालित श्री सत्य साई हृदय अस्पताल के साथ करार हुआ है। इस करार के तहत जहां फ्री में इलाज और ऑपरेशन होगा, वहीं आने जाने के लिए रोगियों को दस हजार रुपये भी दिए जाएंगे। इसको लेकर रिम्स में स्क्रीनिंग शुरू हो गई है। शुक्रवार को राज्य स्तरीय निःशुल्क हृदय जांच शिविर के उद्घाटन समारोह को संबोधित करते हुए राज्य के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने कहा है कि हम जैसे जैसे सुविधा संपन्न हो रहे हैं, वैसे शारीरिक कार्यक्षमता घट रही है। इस कारण लोग हृदय की बीमारी के शिकार हो रहे हैं। आधार अपडेट 10 साल से ज़्यादा हो गया है तो अवश्य करा ले। 10 साल के अंदर में आधार कार्ड को अपडेट कराना जरूरी है। यदि अपडेट नहीं कराए हैं तो आधार से जुड़ी हर तरह के काम करने में परेशानी हो सकती है। अगर आपका आधार कार्ड अपडेट है तो आधार से जुड़ी किसी प्रकार के काम में आपको परेशानी नहीं होगी। बता दें, सीएससी मैनेजर रंजन नंदा ने बताया कि गुमला जिले में काफ़ी संख्या में ऐसे लोग हैं जिन्होंने पिछले 10 साल से अपने आधार कार्ड में किसी प्रकार का अपडेट नहीं कराया है। ऐसे लोगों को आधार से जुड़ी हर तरह का काम करने में परेशानी हो सकती है। एक लाख के इनामी नक्सली गिरफ्तार। लातेहार जिला अंतर्गत चंदवा थाना की पुलिस ने एक लाख का इनामी नक्सली जितेंद्र गांझू उर्फ जीवनी जी 26 वर्षीय पिता सघन गांझू को गिरफ्तार किया है। इसकी गिरफ्तारी पुलिस के लिए अहम मानी जा रही है। गुप्त सूचना के आधार पर पुलिस को यह सफलता हाथ लगी। इस संबंध में अनुमंडल पुलिस पदाधिकारी संतोष कुमार मिश्र ने बताया है कि पुलिस कप्तान अंजनी अंजन को मिली गुप्त सूचना के बाद छापेमारी टीम का गठन किया गया था। चंदवा थाना क्षेत्र अंतर्गत दूधी माटी गांव स्थित घर से छापेमारी कर जितेंद्र गांजू उर्फ जीवन जी छब्बीस वर्षीय पिता सघन गांजू को गिरफ्तार किया गया। Jharkhand के राजस्व कर्मचारी उनचास दिनों से हड़ताल पर। Jharkhand राज्य राजस्व उप निरीक्षक संघ गत 16 सितंबर 2022 से हड़ताल पर हैं। इसके कारण जिले में एक ओर जहां आय जाति और आवासीय प्रमाण पत्र बनाने के लिए स्टूडेंट के साथ साथ विभिन्न योजनाओं के लाभुक कार्यालयों का चक्कर लगा रहे हैं, वहीं बड़े पैमाने पर जमीन का म्यूटेशन से लेकर रजिस्ट्री का भी कार्य प्रभावित हुआ है।
विभिन्न संस्थानों में दाखिला से लेकर विभिन्न योजनाओं का लाभ के लिए आय, जाति और आवासीय प्रमाण पत्र संलग्न करने के प्रावधान हैं, लेकिन इन प्रमाण पत्रों के नहीं बनने से स्टूडेंट परेशान हैं। बता दें, हाल के दिनों में समाज कल्याण, स्वास्थ्य और पेयजल एवं स्वच्छता विभाग से रिक्तियां निकाली गई है। इसके लिए अभ्यर्थियों ने अपना आवेदन भी जमा किया है, लेकिन प्रमाण पत्र देने में कई अभ्यर्थी असफल रहे हैं। अनूप सिंह के घर आईटी रेड, मां ने कहा राजेंद्र सिंह की पत्नी हूं। Jharkhand में आयकर विभाग ने दो विधायकों के यहां छापेमारी की। वरिष्ठ कांग्रेस और दिग्गज ट्रेड यूनियन लीडर रहे राजेंद्र सिंह के विधायक बेटे कुमार जयमंगल सिंह उर्फ अनूप सिंह के ठिकानों पर छापेमारी हुई तो उनके समर्थक आग बबूला हो गए। आयकर विभाग की कार्रवाई की सूचना मिलते ही समर्थक अनूप सिंह के आवास पर जुट गए। उन्होंने मोदी तेरी मनमानी नहीं चलेगी, तानाशाही नहीं चलेगी, केंद्र सरकार होश में आओ के नारे लगाए। वहीं राजेंद्र सिंह की पत्नी और अनूप सिंह की मां रानी सिंह ने समर्थकों से शांत रहने की अपील की। उन्होंने कहा है कि भगवान सब देख रहा है, राजेंद्र बाबू सब देख रहे हैं, किसी के बारे में कुछ नहीं कहना है। कांग्रेस और यूनियन के कार्यकर्ता शांति रखे। त्यौहार खत्म होते ही ट्रेनों में बढ़ी भीड़। दीपावली एवं महापर्व छठ पूजा की छुट्टी खत्म होते ही दूसरे शहर में नौकरी करने वाले लोग वापस लौटने लगे हैं। इससे ट्रेनों में भीड़ बढ़ गई है। बिहार समेत उत्तर प्रदेश, नई दिल्ली, कोलकाता, गोवा, अहमदाबाद, जयपुर समेत अन्य जगहों की ट्रेनों में आरक्षण टिकटों की वेटिंग लिस्ट लंबी हो गई है। स्थिति यह है कि लोग वेटिंग टिकट लेकर ट्रेन में चढ़ रहे हैं और खड़े होकर या फर्श पर बैठकर यात्रा करने को मजबूर हैं। रेलवे की ओर से स्पेशल ट्रेन भी चलाई जा रही है, लेकिन यात्रियों की भीड़ इतनी अधिक है कि स्पेशल ट्रेन में नाकाफी साबित हो रही है। चाहे जनरल कोच हो या स्लीपर कोच, सभी कोच में एक जैसी स्थिति बनी हुई है। कांग्रेस विधायक समेत तीन राज्यों में सत्तर ठिकानों पर छापेमारी। करोड़ों की आयकर चोरी के मामले में शुक्रवार की सुबह आयकर विभाग की टीम ने तीन राज्यों के सत्तर ठिकानों पर एक साथ छापेमारी शुरू की। छापेमारी बेरमो से कांग्रेस के विधायक कुमार जयमंगल उर्फ अनूप सिंह तथा प्रदीप यादव के अलावा लौह अयस्क खनन कारोबारी शाह ब्रदर्स और खनन से जुड़े अधिकारियों व सरकारी ठेकेदारों से जुड़े ठिकानों पर चल रही है, जो Ranchi, जमशेदपुर, पश्चिमी सिंहभूम, गोड्डा, dumka, सरायकेला, खरसावां के अलावा पटना व बंगाल में भी हुई है। भाजपा की गाड़ियों में बैठ छापेमारी कर रही ED, IT, CID, CM Hemant Soren. खनन घोटाले में पूछताछ के लिए ईडी का नोटिस मिलने और कांग्रेस विधायक प्रदीप यादव व अनूप सिंह के घर में ईडी, आईटी की रेड को लेकर Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने भाजपा पर हमला तेज कर दिया है। उन्होंने कहा है कि ईडी, आईटी, सीबीआई के अधिकारी भाजपा नेताओं की गाड़ियों में बैठकर छापेमारी कर रहे हैं और भाजपा नैतिकता की बात करती है। भाजपा नेताओं को शर्म आना चाहिए। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन शुक्रवार को आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम में भाग लेने के लिए पलामू जिला मुख्यालय मेदिनीनगर पहुंचे थे।
कुख्यात अपराधी निरंजन पासवान गिरफ्तार। मुफस्सिल थाना की पुलिस ने कुख्यात अपराधी चासा टोला निवासी निरंजन पासवान को गिरफ्तार किया है। उसके पास से एक कट्टा और तेरह गोलियां मिली है। बिहार के भागलपुर जिले के बरारी में भी उस पर हत्या का मामला दर्ज है। यह जानकारी शुक्रवार को पुलिस लाइन स्थित अपने कार्यालय कक्ष में एसपी अनुरंजन किस्पोट्टा ने दी है। एसपी ने बताया है कि मुफस्सिल थाना प्रभारी को गुप्त सूचना मिली थी कि निरंजन पासवान इन दिनों अपने घर पर है। इसके बाद उन्होंने पुलिस बल के साथ छापेमारी कर उसे गिरफ्तार कर लिया है। घंटी आधारित शिक्षकों की भविष्य में न की जाए नियुक्ति। राज्यपाल सह Jharkhand राज्य के विश्वविद्यालय के कुलाधिपति श्री रमेश बैस ने कहा है कि राज्य में उच्च शिक्षा के क्षेत्र में विकास के लिए कार्यप्रणाली में गति लाने की नितांत आवश्यकता है। उन्होंने कहा है कि कार्य में शिथिलता शिक्षा जगत एवं राज्य के विकास में बाधक है। राज्यपाल महोदय ने वर्ष 2010 एवं 18 के स्टैच्यूट निर्माण की समीक्षा करते हुए नाराजगी प्रकट करते हुए कहा है कि अब तक स्टैच्यूट का निर्माण नहीं होने से विश्वविद्यालय के विभिन्न महत्वपूर्ण पदों पर नियुक्ति प्रक्रिया काफी लंबे समय से वंचित है। साइंस सेमिनार में देवघर के शिवा को दूसरा स्थान। Jharkhand राज्य स्तरीय विज्ञान सेमिनार के विजेता शिवा विनायक ने राष्ट्रीय स्तर पर शानदार प्रस्तुति देकर दूसरा स्थान हासिल किया है। शिवा संत फ्रांसिस स्कूल देवघर के नौवीं कक्षा के छात्र है। उन्होंने बत्तीस राज्यों व केंद्र शासित प्रदेशों के प्रतिभागियों के बीच यह उपलब्धि हासिल की है। शिवा को राष्ट्रीय स्तर से प्रति माह दो हजार रुपये की छात्रवृत्ति दी जाएगी। वहीं शिवा की उपलब्धि पर DEO Ranchi Kamla Singh, DSC Akash Kumar, seminar प्रभारी अशोक प्रसाद सिंह सहित सभी शिक्षकों ने बधाई दी है। संघ राज्य संबंधों पर Jharkhand विधानसभा में राष्ट्रीय सम्मेलन। Jharkhand विधानसभा में संघ और राज्य संबंधों पर 23 नवंबर को राष्ट्रीय सम्मेलन का आयोजन किया जाएगा। इस सम्मेलन में देश भर के अलग अलग विधि विद्यालयों के जाने माने संविधान वेताओं को आमंत्रित किया गया है। कार्यक्रम में उपस्थित रहने पर संघ राज्य संबंधों के अलग अलग संवैधानिक आयामों पर उन्हें सुनेंगे। साथ ही इस सम्मेलन के माध्यम से एक समझ विकसित करने का भी प्रयास किया जाएगा। ये जानकारी विधानसभा अध्यक्ष रविंद्रनाथ महतो ने शुक्रवार को असेंबली हॉल में वार्ता के दौरान दी। इस दौरान विधानसभा के सचिव, national university state of study and research in law Ranchi के कुलपति प्रोफेसर केशवा राव। राज्यपाल ने पुस्तक एल्युमिनियम द फ्यूचर मेटल का किया विमोचन। राज्यपाल रमेश बैस ने शुक्रवार को राजभवन के दरबार हॉल में नालको के पूर्व सीएमडी एंड सीसीएल के पूर्व निदेशक तथा वेदांता के अध्यक्ष डॉक्टर टीके चांद द्वारा लिखित पुस्तक एल्युमिनियम द फ्यूचर मेटल का विमोचन किया। इस अवसर पर Jharkhand उच्च न्यायालय के न्यायाधीश आनंद सेन, सांसद संजय सेठ, मुख्य आयकर आयुक्त प्रभाकांत, नालको के निदेशक एवं सीसीएल के पूर्व निदेशक आर एस महापात्रा एवं अन्य गणमान्य व्यक्ति उपस्थित थे।
ईपीएफओ पेंशन पाँच हजार करने की मांग। राज्यसभा के पूर्व सांसद अजय मारू ने कर्मचारी भविष्य निधि संगठन से पेंशन धारकों का पेंशन नहीं बढ़ाने के फैसले पर पुनर्विचार करने का आग्रह किया है। उन्होंने कहा है कि ईपीएफओ के अंशधारक पेंशन पाने वाले की जिंदगी किसी तरह चल रही है। पेंशनर को अधिकतम मासिक पेंशन दो हज़ार रुपये निर्धारित किया गया है, जो कि नाकाफी है। उन्होंने कहा है कि ईपीएफओ को पेंशनों का पेंशन कम से कम पाँच हज़ार रुपये करना चाहिए। देश भर में पचपन लाख पेंशन धारक हैं। मारू ने कहा है कि पेंशन बढ़ाने का मामला सुप्रीम कोर्ट तक गया, लेकिन लंबित रहा। पेंशनर उम्मीद लगाए बैठे हैं कि अब पेंशन बढ़ेगा। Ranchi देवघर की विमान सेवा समय से शुरू होने पर संशय। बिरसा मुंडा एयरपोर्ट से देवघर की विमान सेवा शुरू होने को लेकर संशय की स्थिति कायम है। एयरपोर्ट अथॉरिटी ने इस नई विमान सेवा के लिए इकतीस अक्टूबर से समय सारणी घोषित कर दी है, लेकिन यह शुरू नहीं हुई। अब इस विमान सेवा के चौदह नवंबर से शुरू होने की बात कही जा रही है। यह विमान सेवा इंडिगो एयरलाइंस की है। इंडिगो की विमान सेवा छः ई उनासी पैंसठ और इकहत्तर सोलह नंबर की एटीआर सेवा देवघर से शाम पाँच पैंतालीस Ranchi आएगी और यहाँ से छः बजकर पच्चीस मिनट पर कोलकाता के लिए प्रस्थान कर जाएगी। Jharkhand के कई स्कूलों का समय बदला। सर्दी के मौसम को देखते हुए शहर के कई स्कूलों ने कक्षाओं की टाइमिंग में बदलाव किया है। वहीं कुछ स्कूल सात और चौदह नवंबर से टाइमिंग में बदलाव करने की तैयारी कर रहे हैं। DPS Ranchi, Saint Xavier's Doranda, Sharda Global, Loyola Convent आदि स्कूलों ने आधे घंटे से एक घंटे का बदलाव स्कूल रिपोर्टिंग टाइम में किया है। स्कूल प्रबंधक का कहना है कि शुरुआती ठंड में ही बच्चों के बीमार होने की शिकायतें मिलने लगी है, इसलिए एहतियातन समय में बदलाव छठ पूजा के बाद स्कूल खुलते ही कर दिया गया। आगे ठंड बढ़ने पर टाइमिंग में और भी बदलाव किया जा सकता है। शिक्षकों ने काली पट्टी बांधकर किया काम। अखिल Jharkhand प्राथमिक शिक्षक संघ Jharkhand प्रदेश के आह्वान पर शुक्रवार को बेड़ो प्रखंड के प्राथमिक शिक्षकों ने अपनी विभिन्न मांगों को लेकर काली पट्टी बांधकर काम किया। इस दौरान शिक्षकों ने उन्हें गैर शैक्षणिक कार्य से मुक्त करने, एमसीपी का लाभ शिक्षकों को देने, वेतन की विसंगति दूर करने और स्थानांतरण की प्रक्रिया सरल करने की मांग की है। इधर संघ के पदाधिकारी वीरेंद्र चौबे ने आंदोलन के अगले चरण में सात नवंबर से बारह नवंबर तक जनप्रतिनिधियों को ज्ञापन देने, दस नवंबर को मुख्यमंत्री आवास का घेराव और सत्रह दिसंबर से बेमियादी अनशन करने की बात कही है। बेरोजगार शारीरिक शिक्षक संघ की बैठक रविवार को। Jharkhand प्रशिक्षित बेरोजगार शारीरिक शिक्षक संघ की बैठक रविवार को मोराबादी मैदान में होगी। संघ के प्रदेश अध्यक्ष प्रभात कुमार महतो ने कहा है कि बैठक में शारीरिक शिक्षकों से संबंधित कई बिंदुओं पर विचार विमर्श किया जाएगा। इनमें Jharkhand के प्रत्येक प्राथमिक विद्यालय, मध्य विद्यालय, उच्च विद्यालय, प्लस टू विद्यालय, मॉडल विद्यालय, कस्तूरबा गांधी विद्यालय में शारीरिक शिक्षकों की नियुक्ति किए जाने को लेकर सरकार से चर्चा पर बात की जाएगी।
साथ ही प्रत्येक महाविद्यालय एवं विश्वविद्यालय में शारीरिक शिक्षकों की नियुक्ति, खेल विश्वविद्यालय की स्थापना, शिक्षक नियुक्ति परीक्षा में उम्र सीमा में 10 वर्ष की छूट, प्रशिक्षित बेरोजगार शारीरिक शिक्षकों को टेट परीक्षा में शामिल किए जाने संबंधित मांग पर सहमति बनाई जाएगी। उन्होंने कहा है कि इसके साथ ही संयुक्त स्नातक प्रशिक्षित शिक्षक नियुक्ति परीक्षा 2016 में शारीरिक शिक्षकों के रिक्त पदों पर कट ऑफ मार्क्स कम कर रिक्त पदों को भरे जाने को लेकर सरकार से वार्ता पर चर्चा की जाएगी। Jharkhand सरकार को चीफ जस्टिस ने कहा, जवाब दे नहीं तो जांच सीबीआई को सौंप देंगे। Jharkhand हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस डॉक्टर रवि रंजन व जस्टिस एस एन प्रसाद की खंडपीठ में राज्य के वन भूमि पर अतिक्रमण करने को लेकर दाखिल जनहित याचिका पर सुनवाई हुई। सुनवाई के दौरान अदालत ने मौखिक टिप्पणी करते हुए कहा है कि ऐसा प्रतीत होता है कि अधिकारियों ने मिलीभगत कर वन भूमि को बेच दिया है। इस मामले की जांच सीबीआई से कराई जाएगी। सरकार की ओर से इससे पहले जवाब दाखिल करने की मांग की गई है। बता दें, Jharkhand सरकार की ओर से तीन सप्ताह का समय दिए जाने की मांग की जा रही थी, लेकिन अदालत ने कहा है कि कोर्ट इतना समय नहीं दे सकती। सरकार के बार बार आग्रह करने के बाद अदालत ने दो सप्ताह में जवाब दाखिल करने का निर्देश दिया है। हेमंत सोरेन की खुली चुनौती, Jharkhand में हो सकता है बड़ा धमाका। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने ईडी के समन के बाद तेवर कड़े कर लिए हैं। वे चुनौती देने की मुद्रा में हैं और उसी अंदाज में विरोधियों पर पलटवार की भी तैयारी में हैं। सत्तारूढ़ Jharkhand मुक्ति मोर्चा ने स्पष्ट कहा है कि अगर सरकार के साथ साजिश हुई तो छोड़ेंगे नहीं। बता दें, Ranchi में Jharkhand मुक्ति मोर्चा समर्थकों की जुटी भीड़ का भी अंदाज तल्ख है। मोर्चा के निशाने पर केंद्रीय एजेंसियां, राज्यपाल और भाजपा है। समर्थकों को इसके खिलाफ आंदोलन आरंभ करने का भी निर्देश दे दिया गया है। इसकी शुरुआत शनिवार 5 नवंबर से होगी। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.